आज के मॉडर्न जनरेशन में डेप्ट यानी कर्जा लेना बहुत ही आम बात है, खास करके क्रेडिट कार्ड से लेना। पर इसके नुकसान और फ़ायदे बहुत ही कम लोग जानते हैं। क्या डेप्ट लेना सही है? तो आज दोस्तों मैं आपके लिए कमाल की बुक लेके आया हूँ, the value of debt, जिसे लिखा है Thomas J Anderson ने। तो आज की किताब में हम सीखेंगे लोन क्यों ज़रूरी है, लोन के फ़ायदे और नुकसान, oppressive debt, increasing debt, debt rate and financial L I F E method, और कैसे बिना टेंशन के हम अपनी लाइफ जी पाएँ और फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव कर पाएँ। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका audio book summary YouTube channel पे, जहां पे आपको हर सैटरडे संडे मिलती है हाई क्वालिटी बुक समरीज। सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है जब मैं कहता हूँ लोन या डेप्ट? सबसे पहले आपके दिमाग में आता होगा E M I's, loan, stress, money problem. और हम इंडियंस का मानना है कि अगर आप हमारे सर पे कोई लोन या कर्ज है तो सबसे पहले उसे ख़त्म करना। बट ऑथर का कहना है कि हमें लोन्स चुकाने में जल्दी नहीं करनी चाहिए क्योंकि इससे हमें लॉस होता है। अब कहेंगे वो कैसे लॉस क्यों होगा अगर हम अपना कर्जा जल्दी चुका दे तो? चलिए हम इसे एक एग्जाम्पल की तरह समझते हैं। हमारी दो फैमिलीज़ हैं, पहली फैमिली है शर्मा फैमिली, सेकंड फैमिली है सिंह फैमिली। अब यहाँ पर दोनों फैमिली की देखने वाली बात है, इनकम सेम है, खर्चे सेम है और साथ ही साथ लोन भी सेम है। मान लेते हैं पचास लाख का लोन है दस सालों के लिए, सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट इनको एनुअली लग रहा है, यानी ये टोटल जो इंटरेस्ट पे करेंगे वो करेंगे eighteen lakh seventy four thousand ninety four rupees. अगर ऑल अराउंड हम टोटल देखें तो ये sixty eight lakh seventy four thousand ninety four rupees pay करेंगे टेन इयर्स में। यहाँ पर शर्मा फैमिली थोड़ा ओल्ड माइंड सेट की है, हमारे इंडियंस की जैसी है, जैसे हम, ये सोचती है कि जितना जल्दी हमें लोन से छुटकारा मिल जाए, हमारे सर पे कोई कर्जा ना रहे, डेप्ट ना रहे, उतना अच्छा रहेगा। तो इन्होंने क्या करा कि ईएमआई के साथ जो इनकी ईएमआई बनती है fifty seven thousand three hundred eighty four rupees, सत्तावन हजार तीन सौ चौरासी रुपए, उसके साथ साथ दस हजार रुपए और ऐड करके जो टोटल अमाउंट बनता है sixty seven thousand three hundred eighty four rupees इन्होंने बैंक को पे करना स्टार्ट किया। इसका फायदा क्या मिला उनको कि जो लोन दस साल का था वो आठ साल में खत्म हो गया और इनके सर से टेंशन खत्म हो गई। अब हम में से बहुत से लोग इस आइडिया को एक ग्रेट आइडिया मानेंगे, बट ऑथर कहते हैं ये ग्रेट आइडिया नहीं है। चलिए देखते हैं क्यों ग्रेट आइडिया नहीं है। अब सिंह फैमिली जो थी उसने शर्मा फैमिली की तरह अपनी ईएमआई जो उनकी fifty seven thousand three hundred eighty four rupees थी वो बैंक को पे की और जो अलग से दस हजार रुपए थे वो बैंक को ना दे करके उन्होंने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया लॉन्ग टर्म के लिए। तो अब हम आठ साल में देखें तो ऑलमोस्ट आठ साल में उन्होंने अपना बहुत सा लोन भी खत्म कर लिया और साथ ही साथ अगर दस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट भी लें तो उन्होंने अपना दस लाख छप्पन हजार रुपए अमाउंट भी जमा कर लिया। अब आप ये कहेंगे कैसे, तो चलिए समझते हैं इसको कि 50 लाख का लोन था 6.7 रेट ऑफ इंटरेस्ट का 10 साल के लिए, यानी 120 महीने के लिए। अब अगर हम शर्मा फैमिली की तुलना में लें तो 8 साल यानी छियानवे महीने टोटल लोन था। तो अगर हम उनकी जो ईएमआई है सत्तावन हजार तीन सौ चौरासी रुपए को छियानवे महीने से गुना कर दें तो टोटल इन्होंने जो बैंक को जमा किया पचपन लाख आठ हजार आठ सौ चौसठ रुपए इन्होंने बैंक को पे कर दिया, यानी इतना इन्होंने अपना लोन खत्म कर लिया। साथ ही साथ अगर हम वो जो उन्होंने दस हजार रुपए स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किए थे वो छियानवे महीने से नाइन्टी सिक्स मंथ से इंटू करें तो टोटल बनता है नौ लाख साठ हजार रुपए। अगर हम दस परसेंट का भी सिंपल रिटर्न्स लें तो टोटल बनता है छियानवे हजार रुपए, यानी इन्होंने दस सालों में नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपए एक्स्ट्रा कमाए। तो टोटल जो इनकी आठ सालों की सेविंग हुई वो हुई दस लाख छप्पन हजार रुपए। तो ऑथर इस बुक के फर्स्ट लेसन में यही बताते हैं कि अगर लोन को हमें झंझट नहीं समझना चाहिए, अगर आप पैसे को अच्छी तरह से माइनस करें, देखते हैं कि, कि हम लोन के साथ साथ पैसे भी बचा सकते हैं। लेसन नंबर टू जो ऑथर सिखाते हैं कि सभी लोन या डेप्ट इक्वल नहीं होते हैं। जैसा कि हमने वीडियो में पहले देखा कि लोन हमें जल्दी नहीं चुकाना चाहिए, हम उसके साथ इन्वेस्टमेंट करके सेविंग भी कर सकते हैं। पर ऑथर कहते हैं अगर आप ये सोच सभी लोनों के साथ देखेंगे तो आप यहाँ पर गलत हैं, क्योंकि सभी लोन और डेप्ट इक्वल नहीं होते। अब ऑथर कहते हैं कि वो लोन्स को दो भागों में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट है ऑपरेसिव डेट। ये वो लोन होते हैं जहां पर आपको हाई इंटरेस्ट पे करना होता है, ये टैक्सेबल भी नहीं होते, मतलब इसमें टैक्स में भी आपको कोई छूट नहीं मिलती। इसमें एग्जांपल देते हैं जैसे क्रेडिट कार्ड, आपने मार्केट से अपने फ्रेंड या फैमिली से किसी से उधार लिया है। ऑथर का कहना है इस तरह के लोन को आपको सबसे पहले खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको लेट पेमेंट चार्जेस लगते हैं, हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ता है। साथ ही साथ अगर आपने लेट पेमेंट किया अपने फ्रेंड एंड फैमिली को जिससे आपने तो आपको वहां पर लड़ाई भी हो सकती है, वो आपसे पंगे भी लेंगे। ऑथर कहते हैं सभी को इंक्रीजिंग डेट लेना चाहिए एंड है इंक्रीजिंग डेट। ऑथर कहते हैं ये डेट सबको लेना चाहिए, यह इंटरेस्ट रेट बहुत ही कम होता है, टैक्स में भी इसमें छूट मिलती है, जैसे कार लोन, होम लोन, इसमें आप देखते हैं कि टैक्स में भी हमें छूट मिलती है। ये आपको liquidity देता है, मतलब आपके पास कैश पैसा होता है, आपके पास वो अमाउंट होता है जो आप कभी भी जब मर्जी आप खर्च कर सकते हैं, ठीक है। खास करके इंडियन मार्केट की अगर हम बात करें तो आपके पास liquidity होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोविड के बाद देख जैसे देखें हम जॉब्स जा रही है लोगों पे, कर्जा बढ़ता जा रहा है, ऐसी स्थिति में अगर आपके पास इमरजेंसी फंड नहीं है तो आप बहुत बड़ी परेशानी में पड़ सकते हैं। सर हमें बताते हैं financially L I F E method. अब ये L I F E method क्या है? ऑथर कहते हैं चार तरीके जिससे हम फाइनेंशियली फ्रीडम हो सकते। अब ये एल का मतलब क्या है? एल का मतलब है लॉन्च, आई का मतलब है independent, एफ का मतलब है फ्रीडम और ई का मतलब है इक्विलिब्रियम। ऑथर कहते हैं अगर इसके लिए आपको सबसे पहले अपना नेटवर्थ कैलकुलेट करना पड़ेगा। नेटवर्थ कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं? सिंपल फॉर्मूला है, आप अपना जो भी आपके पास असिस्ट है उसको अपने डेप्ट से या लाइबिलिटी से माइनस कर दें। असिस्ट में वो सारी चीजें आ जाती हैं जो आपकी प्रॉपर्टी है, घर, गाड़ी, bank balance, stock, mutual funds, जो भी चीजें जहां से आपके जेब में पैसा आता है वो आपके असिस्ट हैं। और लाइबिलिटी या डेप्ट वो चीजें हैं जहां जो आपकी जेब से पैसा निकालती हैं, आपकी कर्जे। मतलब यह है कि कर्ज, अगर आपका नेटवर्थ, अब ऑथर कहते हैं अगर आपका नेटवर्थ आपके एनुअल इनकम से कम है तो अभी आप एल फेज में हैं यानी लॉन्च फेज में हैं। और अगर आपकी नेटवर्थ एनुअल इनकम के बराबर है या फिर उससे ज्यादा है तो आप आई फेज में आते हैं यानी independent फेज में आते हैं। चलिए एक एग्जांपल से L I F E method को समझते हैं। एक फैमिली है, लाइक कुमार फैमिली है, और वो पिछले कुछ सालों से अपने पैसे को सेव कर रही है अच्छी तरीके से। मतलब उन्होंने कुछ पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं, कुछ पैसे अपने बच्चों के एजुकेशन के लिए सेव कर रखे हैं, उन्होंने अपनी रिटायरमेंट प्लान कर रखी है। तो अगर हम देखें तो अभी ये family launch and independent phase के ऊपर आ गई है। ऑथर का कहना है जब आपकी नेटवर्थ आपके एनुअल इनकम के पाँच गुना हो जाए तो आप एफ फेज में आ जाते हैं। ऑथर बोलते हैं अगर आपको फाइनेंशियल फ्रीडम चाहिए, एफ फेज में आना है, तो आपकी संपत्ति, आपको अपनी संपत्ति बढ़ानी होगी और कर्जा कम करना होगा। लास्ट फेज है हमारा इक्विलिब्रियम। इसका मतलब होता है अगर कोई भी आपका लोन कर्ज आपके सर पे नहीं है, जितना भी पैसा आप कमा रहे हैं, खर्चे के बाद जो भी आपके पास बच रहा है वो आप री इन्वेस्ट कर रहे हैं और इनकम के मल्टीपल सोर्स आपने बना रखे हैं और आपको पैसे की कोई भी टेंशन नहीं है। अगर आप कुछ टाइम काम नहीं भी करते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट से आपके पास पैसा आता जाता है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.